हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं ऐसी कतरन का यूज़ करने वाली हूँ जो आप सोच भी नहीं सकते कि ये हमारे काम आने वाली हैं, जो कि बिल्कुल वेस्ट कतरन होती है, जिनको हम बिल्कुल बेकार कूड़ा समझते हैं ना, उसका यूज़ करने वाले हैं और उसके साथ बहुत ही प्यारा सा एक प्रोजेक्ट बनाने वाली हूँ। तो आपको पता है काफ़ी सारी चीज़ें मैं बनाती रहती हूँ ना, उनमें से ही ये देखिए जो छोटे छोटे पीस भी बचते हैं उनको मैंने संभाल के रखा हुआ है, काफ़ी मेरे ये काम आते रहते हैं। तो आज इन्हीं पीसेस का पीस इनको आप नहीं बोल सकते, इनको आज ऐसे बोल सकते हैं बिल्कुल वेस्ट कतरन ना, आज उन्हीं का यूज़ करके ही मैं आपको बहुत ही प्यारा सा एक मैट बना के दिखाने वाली हूँ। तो इस तरह की कतरन अगर आपके पास पड़ी है उनको कभी भी भूल के मत फेंकिएगा। और मुझे पता है जब आप इस वीडियो को देख लोगे तो इस तरह की कतरन को आप कभी नहीं फेंकेंगे। तो इसलिए देखिए इसके लिए हमें बेस के लिए चाहिए मुझे प्लास्टिक का बैग। तो प्लास्टिक की बोरी को नीचे से कवर करने के लिए आप कोई भी कपड़ा ले लीजिए। मैंने पुरानी शर्ट ली है <laughs> जो कि मेरे हस्बैंड की शर्ट थी पुरानी, उसका मैंने यूज़ किया है। तो नीचे वाली साइड चारों साइड से सिलाई लगाते हुए पहले मैं इसको कवर स्टिच कर लेती हूँ। बड़ा टांका करके यहाँ पे आप बड़ा टांका कर लगा के सिलाई लगा सकते हो। जब भी इस तरह का काम करना होता है ना, जैसे कोई सिलाई हमने अटैच करने के लिए ही लगानी है, बाद में तो हम इस पर पट्टी लगाएंगे, तो यहाँ पे हमेशा आप बड़ा टांका लगाया करिए ताकि आपका काम जल्दी हो जाए। तो मैं इसीलिए आपको बताती हूँ कि छोटी-छोटी बातें जो होती है ना, उनको आपने ध्यान में रखना है। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। प्लीज़ मेरे हंड्रेड के जल्दी से जल्दी करवा दीजिए प्लीज़। ये सारा जो है ये आपके हाथ में ही है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करोगे, मेरे वीडियो को शेयर करोगे तो जल्दी से जल्दी मेरा हंड्रेड के हो जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा। और इसमें जो हम कतरन भरेंगे उसमें आपने एक बात का ध्यान रखना है, उसमें कोई सिलाई या गांठ वगैरह नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इसको मैंने अटैच कर लिया है नीचे वाली साइड पे कपड़ा लगा के। अब मैं आपको ना दो तरीके बताऊंगी कतरन को बीच में लगाने के। तो दोनों तरीके जिसमें से आपको जो भी आसान लगे ना वो वाला आप यूज़ कर सकते हैं। तो देख कतरन मैंने आपको दिखाई है, ऐसी कतरन है कुछ मेरे पास जो कि बिल्कुल वेस्ट छोटे-छोटे कपड़े होते हैं ना, उनका मैं यूज़ करूँगी आज। तो ये देखो छोटी-छोटी कटिंग जो होती है ना, इनको आप इस तरीके से भी भर सकते हैं। एक तरीका मैं आपको बताऊंगी, लेकिन कई बार क्या होता है ना, कई व्यूवर्स जो होते हैं उनकी मशीन कई किसी की नहीं चलती। तो देखिए यहाँ पे सिलाई वाला पीस है ना, इसको मैं कट कर दूंगी। तो सिलाई वाला कोई भी, क्योंकि पुराने कपड़े हैं ना बीच में, तो सिल जहाँ पे सिलाई होगी उस तरह का कपड़ा आप मत लीजिएगा, आपकी सुई जो है नहीं तो टूट जाएगी। फिर आप बोलेंगे कि हमारा तो <laughs> इस तरह से बना नहीं। तो इन छोटी छोटी बातों का ही आपने ध्यान रखना है। तो मैंने ना बीच बीच में से जो सिलाई वाले कपड़े थे ना, जिन पे सिलाई लगी हुई थी, उनको मैंने निकाल दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, दो तरीके हैं। छोटी कतरन को आप इस तरह से भी रख सकते हैं। अगर आपकी मशीन आसानी से चल जाती है तो इस तरह से आप रख सकते हैं। ये देखो, पहले अच्छे से फैला लीजिए, ज़्यादा मोटा इसमें नहीं होगा ये मैट हमारा। बस बिल्कुल आराम से इस तरह से भी आप भर सकते हैं। और एक तरीका दूसरा भी बताती हूँ, अगर आपकी मशीन नहीं चलती है तो दूसरा तरीका भी आपको बता देती हूँ। तभी मैंने दो तरीके बताए हैं। अभी देखिए दूसरा तरीका जो है वो इस तरह से है। बस इसमें थोड़ा सा हमारा टाइम लगेगा कतरन को जोड़ने के लगाने के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, इसके साथ फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो दो तरीके हैं। अगर आपकी मशीन चल जाती है, हैवी ड्यूटी आपकी मशीन है, तो आप जो मैंने पहले तरीका बताया था उस तरीके से भी कर सकते हो। अगर आपकी मशीन बिल्कुल सिंपल है तो इस तरीके से आपने ना सेट करते जाना है जो भी कतरन आपके पास है। एक बात का आपने फ्रेंड्स और ध्यान रखना है, जो लाइट कलर की जैसे कतरन है ना, वो आप नीचे नीचे भर लीजिए, क्योंकि हम ऊपर से इसमें नेट लगाएँगे ना, तो नेट में से जो कतरन है वो नीचे से दिखेंगी। तो ऊपर कोशिश कीजिएगा कि ऊपर वाली साइड पे ना थोड़ा सा आ, हमारी डार्क डार्क वाली जो कटिंग कतरन है ना, वो वाली ही ऊपर वाली साइड पे आए। अभी मैंने पंखा चलाया ना, तो पंखे से कई बार ये देखो ये ऐसे उड़ रहा है, तो आप देख ही सकते हैं कितनी छोटी छोटी कतरन है। कोई मैंने जब जब भी कोई काम करती हूँ तो जो छोटे छोटे कपड़े भी बचते हैं ना, वो रख लेती हूँ, और कभी-कभी फिर वो वाला आइडिया आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि इतनी सारी कतरन इकट्ठा हो जाती हैं तो उनको संभाल के भी कहाँ फिर रखना है। तो इसीलिए आज मेरे माइंड में ये वाला आइडिया आया कि आज मैं आपके साथ ये वाला शेयर करती हूँ। हो सकता है आपके पास भी इस तरह की वेस्ट कतरन पड़ी हो, लेकिन इनको वेस्ट मत समझना। <laughs> ये वीडियो जब आप देख लोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये छोटी-छोटी कतरन जो है हमारी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है, क्योंकि जब हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे ना, पूरा बना लेंगे, तब आपको पता चलेगा। तो देखिए अब ऊपर जो है ना, हमने थोड़ी डार्क डार्क वाली जो कि हमारी नेट में से अच्छा सा डिज़ाइन दिखे, तो इस तरह की कतरन आपने ऊपर ऊपर वाली साइड पे भर लेनी है। और हाथ से ऐसे देखो दबा दबा के ना आपने इसको सेट करते जाना, बिल्कुल भी हिलता नहीं है। और फ्रेंड्स देखिए इस तरह से ना आप क्विल्ट भी बना सकते हो। और क्विल्ट बनाने के लिए आपको क्या करना है, नीचे कोई पुरानी बेडशीट ले लीजिए, उस पर आपने फोम रखनी है।
फोम रख लीजिएगा, और क्योंकि मैं तो ये मैट बना रही हूँ ना तो मैंने इसीलिए प्लास्टिक की बोरी का यूज़ किया है। अगर आप कोई बेड रनर बना रहे हो या टेबल रनर टेबल रनर के लिए भी प्लास्टिक की बोरी चल जाएगी, लेकिन कोई बेड रनर या बेड शीट भी आप इस तरह की बना सकते हो। अगर बहुत सारी कतरन पड़ी हैं तो बेड शीट भी बना सकते हो, क्योंकि नेट फैब्रिक जो होता है ना, जो इसके ऊपर हम लगाने वाले हैं, ये काफ़ी सस्ते में मिल जाता है। आपको 20 से 25 रुपये मीटर ये सॉफ्ट वाली नेट जो है आसानी से मिल जाएगी। आप प्रिंट वाली नेट ले लीजिए, हम लेकिन इसमें पुराने दुपट्टे का यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए ये वाइट कलर का नेट का ये देखिए दुपट्टा मेरे पास है। आ, आपके पास कोई पुरानी साड़ी है, पुराना दुपट्टा है, उसका यूज़ आप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स एक बात और, इसमें आप जैसे शिफॉन का दुपट्टा होता है आ, या और कोई जैसे दुपट्टे होते हैं ना, दुपट्टे का यूज़ भी कर सकते हैं अगर आपके पास नेट फैब्रिक नहीं है। लेकिन जो नेट होती है ना, इसमें से जब ये नीचे से डिज़ाइन दिखता है ना, ये बहुत ही प्यारा लगता है। अब जो ये एक्स्ट्रा है ना, इसको मैं कट कर लेती हूँ चारों साइड से पूरा बराबर करके। तो आप देख सकते हैं डिज़ाइन कितना अच्छा दिख रहा है ना बीच में से। तो कोशिश करनी है आपने कि यहाँ पे ऊपर वाली साइड पे डार्क डार्क कलर के कपड़े लगाने हैं। फिर हाथ से ये देखिए, जैसे मैंने इसको दबा रही हूँ ना मैं, इसी तरह से आपने दबा लेना है। और फिर पूरा अच्छे से आपने पिन्स लगा के इसको अच्छे से सिक्योर कर लेना है, ताकि ये जो छोटी छोटी कतरन है ना हमारी, ये बीच में से हिले नहीं। तो पिन जो है आपने बहुत सारी लगा लेनी है बीच में, और जब आप क्विल्टिंग करते जाओगे साथ साथ में पिन को निकालते जाएँगे। तो पहले मैं सारा इसमें पिन लगा लेती हूँ, क्योंकि इसमें मुझे बहुत सारी पिन्स जो है लगानी है, क्योंकि कतरन हमारी बहुत छोटी छोटी है ना, इसलिए हमें पिन जो है पूरा इसमें भर के लगा लेनी है। तो आप देख सकते हैं पिन जो है मैंने लगा ली हैं। आप देखिए इसको हम मशीन पर कैसे लेकर जाएंगे। पिन लगा के पूरा मैंने इसको सेट कर लिया है अच्छे से। अब हमारी कतरन जो है बिल्कुल भी नहीं हिलेंगी। तो छोटी से छोटी कतरन भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पिन्स जो है हमने लगा ली हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए पिन लगा के आप देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हमने इसको मशीन पे लेके जाना है। आप देखिए पहले चारों साइड पे आप सिलाई लगा लीजिए, फिर बीच में हम इसमें क्विल्टिंग करेंगे। तो चारों साइड पहले बड़ा टांका करके आपने सिलाई लगा लेनी है। तो अगर आप सिलाई के बिना भी क्विल्टिंग कर सकते हो तो कर स, कर लेना, लेकिन अगर आपसे फिर भी नहीं संभाला जाएगा तो आप पहले आप चारों साइड पे सिलाई लगा लीजिएगा। मैं सिलाई नहीं लगाती, मैं ऐसे ही क्विल्टिंग कर लूँगी। लेकिन अगर आप सीख रहे हो, बिगनर हो, तो आपने पहले क्या करना है, चारों साइड से सिलाई लगा लेनी है, फिर आपने इस तरह से क्विल्टिंग करनी है। तो देखिए क्विल्टिंग आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हो, सीधी लाइनें भी लगा सकते हो या कोई डिज़ाइन बनाना चाहते हो फ्री हैंड जैसे मैं आपको डिज़ाइन बताती हूँ उस तरह से भी कर सकते हो। लेकिन मैं जो है इसमें तिरछी तिरछी लाइनें लगाने वाली हूँ, तो जैसे भी आपको इजी लगे उस तरीके से आप क्विल्टिंग जो है कर सकते हो। तो ये देखिए नेट को साथ साथ में आपने सेट करते जाना है। यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा थी उसको मैंने कट कर दिया। अब इसी तरीके से पूरा मैं इसको क्विल्टिंग करके भर लूँगी। और फ्रेंड्स किसी व्यूवर्स ने पूछा था कि आप कौन सी कैंची का यूज़ करते हो, आपकी कैंची का क्या नंबर है, तो मैं दस नंबर की कैंची यूज़ करती हूँ। ये देखिए पिन को उतार लेते हैं और साथ साथ में ना आगे आगे पिन को ये देखिए इस तरीके से मैं लगाती जाऊँगी और क्विल्टिंग करती जाऊँगी। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बोला ना कि आप पहले चारों साइड पे सिलाई लगाना चाहते हो तो सिलाई भी लगा सकते हो। ये देखो क्विल्टिंग आप देख सकते हैं, इसी तरीके से पूरा मैं इसको ना पूरा मैं इसी तरीके से इसको भर लूँगी। और एक बात मैं आपको बताना भूल गई, आपने इसमें जो है अठारह नंबर की सुई का यूज़ करना है और मशीन को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना। अगर आपका ये जो मैट आप बना रहे हो अपने काफ़ी सारे कपड़े भरे हैं, अठारह नंबर की सुई जो है बहुत ही आसानी से चल जाएगी। लेकिन मशीन का एक बात का ही आपने ध्यान रखना है, मशीन आपने बहुत ज़्यादा स्पीड से नहीं चलानी है, नहीं तो आपकी सुई टूट सकती है। तो बस थोड़ा सा स्पीड कम रखिएगा और नीडल जो है अठारह नंबर की लगा लीजिएगा। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने ये देखिए कंप्लीट करना है इसको। और फ्रेंड्स हमेशा मैं पुराने कपड़ों का यूज़ करके आपको अच्छी अच्छी नई नई चीज़ें बनाना बताती हूँ, तो प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना और वीडियो को शेयर भी करना। और फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो मैं आपको बता दूँ कि मैं बहुत ही पुराने कपड़ों का यूज़ करना ही ज़्यादातर बताती हूँ। तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब देखिए सिलाई मैंने पूरा क्विल्टिंग करके इसको रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हैं मेन इसकी बात है कि ये बनाने में बहुत ही इजी है, जिसको कि आप बहुत ही इजीली बना सकते हो। अब देखिए एक्स्ट्रा जो है ना इसको मैं कट कर लेती हूँ।
देखिए, अगर किसी को बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं आती तो देखिए ये तो बहुत ही आसान है। हमने क्या करना है, नीचे एक प्लास्टिक की बोरी ली और उसके ऊपर कतरन बिछाई, नीचे वाली साइड पे कपड़ा लगा दिया और ऊपर से कवर करके हमने इस पर पिंस लगा के क्विल्टिंग कर ली। तो है ना बहुत ही आसान तरीका। तो ये कोशिश करती हूँ मैं कि आपके लिए मैं बिल्कुल आसान से आसान और नए के नए से नया आइडिया आपके लिए लेकर आऊँ, ताकि आप सभी को भी पता चल सके कि जो पुराने कपड़े होते हैं उनका हम क्या-क्या बना सकते हैं और बिल्कुल फ्री में आप घर के लिए, अपने घर के लिए काफ़ी सारी चीज़ें, नई-नई चीज़ें जो है घर के लिए आप बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है ना इसका देखने में। हमने कोई इतना इसमें ज़्यादा वो इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी ना कि हमने कोई पट्टियाँ जोड़ी या डिज़ाइन बनाया। तो पट्टियाँ जोड़ने के तरीके भी तो मैं आपको बताती रहती हूँ, लेकिन ये वाला जो तरीका है ना सबसे आसान है और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है ये वाला तरीका। तो इससे देखिए आप अगर क्विल्ट बनाओगे ना ऊपर ओढ़ने के लिए, वो भी बहुत ही प्यारी लगेगी। मैंने इसको देखा था ऑनलाइन पे ना, तो नेट फैब्रिक से पूरा इसको कवर करते हुए ना, या आप बेडशीट भी बना सकते हैं। बस थोड़ी थोड़ी कतरन आपने भरनी है नीचे। जैसे अभी सीज़र का मैं आपको बताने लगी थी, दस नंबर की कैंची मैं यूज़ करती हूँ, मैं थोड़ा हैवी कैंची ही यूज़ करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे ना कैंची चला चला के मेरे यहाँ पे गांठ सी हो गई है ना। आप देखते होंगे कि ये कपड़ा सा क्या लगाया है, इसीलिए मैंने कपड़ा लगाया है। तो फ्रेंड्स सताईस अट्ठाईस साल मैंने बुटीक का काम किया है। तो ये जब मैंने बुटीक छोड़ी है ना तब की है ये मेरी सीज़र। जब थोड़ी ख़राब हो जाती हो तो मैं इसको तेज़ करवाने के लिए <laughs> तेज़ करवा लेती हूँ। तो मुझे थोड़ी सी हैवी कैंची लेने की ही आदत है, क्योंकि बुटीक पे जब सूट की कटिंग वगैरह करनी होती थी तो आठ से दस सूट एक बार में कटिंग करनी होती थी। तो इसीलिए मेरे, मैंने आपको हाथ में दिखाया ना, ये गांठ सी हो गई है। तो अगर कैंची यहाँ से हम कपड़ा नहीं लगाते तो वो कैंची हाथ में चुभती है अगर आपने ज़्यादा काम करना है। लेकिन अगर घर में हम काम करते हैं फिर तो ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अभी मुझे ना आदत ही पड़ गई है उसकी, इसीलिए मैं उसमें कपड़ा लगा के रखती हूँ। जब से बुटीक छोड़ा है, मुझे तीन साल हो गए हैं बुटीक छोड़े को, तो कैंची मेरी वो वाली ही है, दस नंबर की कैंची का ही मैं यूज़ करती हूँ। और जो हल्की कैंची होती है ना वो मेरे हाथ में मुझे बिल्कुल भी वो मेरे हाथ में बैठती नहीं है, मुझे ये वाली कैंची ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो देखिए पट्टियाँ जो है फ्रेंड्स मैंने लगा ली हैं। डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी ली थी, बैक साइड से लगाते हुए सीधी साइड को टर्न करते हुए हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। और आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक जो है बहुत ही प्यारा आया है।
तो हम सोच नहीं सकते कि इतनी छोटी छोटी कतरन से हमारा इतना प्यारा ये मैट जो है बन गया है। तो आप खुद देख सकते हैं लुक तो इसका बहुत प्यारा लग रहा है और बनाने में तो आपने देख लिया बहुत ही आसान है। तो अगर आपके पास प्लेन नेट है या जैसी भी नेट है उसका यूज़ आप कर सकते हैं। बैक साइड से भी आप देख सकते हैं। ये मैंने ना पुरानी शर्ट थी उसका यूज़ किया है। ये देखिए, ये मेरे हस्बैंड की शर्ट थी, इसका मैंने यूज़ किया है। कलर इसका काफ़ी अच्छा है, ब्राइट है। ये देखो, कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं बैक साइड के लिए और बहुत प्यारा हमारा ये मैट जो है बनके रेडी हुआ है। तो ये देखो, आप देख सकते हैं, वाह कितना सुंदर, देखने में बहुत ही प्यारा ये लगा है। अभी मुझे तो बहुत प्यारा लगा है, लेकिन आप बताना कि आपको ये कैसा लगा। तो देखिए ऊपर जो हमने डार्क डार्क कपड़े भरे थे ना, वो नेट में से कितने प्यारे हमारे दिख रहे हैं ना, आप देख सकते हैं। ये देखो, अच्छे लग रहे हैं ना। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर ट्राई करना और इस तरह से आप अपने काफ़ी सारे पैसे बचा सकते हैं और अपने घर के लिए काफ़ी सुंदर सुंदर चीज़ें जो हैं बना सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे रेगुलर हो तो आपको पता है कि इसी तरह की चीज़ें मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।